Hey guys, hi, welcome back to my channel Simple Beauty And Lifestyle. तो गाइस कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में ये मेरे पास एक पुरानी towel पड़ी है, तो उसका यूज़ कर रही हूँ मैं। आप इसमें पुरानी towel का, पुराने तकिए के गिलाफ का या फिर पुरानी बेडशीट का किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं इसमें। बस आपको क्या बनाना है, अगर आप फ्रीज मैट बना रहे हैं, Doormat बना रहे हैं, तो उसके हिसाब से आपको लेंथ रखनी है। यहाँ पे मैं जो रॉ एजेस हैं इसकी, उसको मैंने अलग कर दिया है। अब मैं इसकी लंबाई और चौड़ाई आपको बता दे रही हूँ। ये मैं एक Doormat बना रही हूँ। सिक्सटीन इंच मैंने यहाँ से चौड़ा रखा है और लंबाई की लेंथ जो है वो ली है मैंने ट्वेंटी सिक्स इंच। तो ये अपने हिसाब से आप इसको छोटा बड़ा रख सकते हैं। अब यहाँ पे गाइस मैंने इस तरह से मेरे पास थोड़े से बचे हुए कपड़े हैं, तो उसकी मैंने पट्टियाँ कट कर ली हैं। इन पट्टियों की मैं चौड़ान बता दे रही हूँ आपको, तो करीबन साढ़े चार इंच मैंने ये रखा हुआ है, इससे ज़्यादा मत रखिएगा। और दूसरी वाली की भी मैंने साढ़े चार इंच ली है। तो दो शेड की मैं कपड़े यूज़ कर रही हूँ। आप पुराना नया कोई भी कपड़ा इसमें लगा सकते हैं, वो चलेगा इस पर। लेकिन पट्टियों की जो चौड़ाई है वो इतने ही रखिएगा। और पट्टियाँ ये सीधी हमने कट की हैं और एब नहीं कट की हैं। तो सिंपल सा है कि बस एक पट्टी को बीच में रख के प्लेन पट्टी को साइड में मैं रख रही हूँ और इनको हम ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने तीन पट्टियाँ प्लेन रखी हैं, चार पट्टियाँ मैंने जो है प्रिंट की रखी हैं। तो इसमें ज़्यादा कपड़ा आपका नहीं लगेगा, बहुत कम कपड़े में ये हो जाएगा। तो इस तरह से ज्वाइन कर लीजिए। इसके बाद इसको हम प्रेस कर लेंगे ताकि इसकी सिलाइयाँ बैठ जाएं। और एक बार प्रेस करने के बाद ये अच्छे से फिनिशिंग इसमें आ जाती है। तो फिनिशिंग आने के बाद सबसे पहले हम ऊपर का जो मेरा थोड़ा सा अनइवन है तो इसको इवन कर दूंगी मैं यहाँ से कट करके। ये मैंने निकाल दिया है। अभी हम इसकी पीसेस कट करेंगे। तो पीसेस कट करने के लिए यहाँ पे मैं तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। तो मैं फिर से दिखा देती हूँ कि किधर से हमें कट करना है। ये देखिए इस तरह से तीन इंच रखना है और ये लंबाई में हम इस साइड से कट करेंगे, अपोजिट साइड से, जिधर से हमने सिलाई लगाई है उधर से हमें नहीं कट करनी है। ये तीन इंच मैंने लिया है और इसको घुमा दिया मैंने। हमें इस तरह से कट करना है कि दोनों कलर हमारे तीन इंच में ऐड हो जाए। तो इस तरह से देखिए तीन इंच मैं निकाल रही हूँ और ये दोनों शेड आ रहे हैं मेरे साथ। तो कटिंग करके इस तरह से हमें तीन तीन इंच की ये पट्टियाँ कट करनी है। ये मैं दिखा दे रही हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से हमें पट्टियाँ कुछ चाहिए होंगी।
तो इसी तरह से आप तीन तीन इंच इस पर नाप लीजिए और फिर इसी तरह से सीधी सीधी पट्टियाँ इसमें से निकाल लीजिए। ये देखिए, ये मैंने कटिंग कर ली है ये सारी पट्टियाँ। अब हम इनको जोड़ेंगे। जोड़ने का थोड़ा सा हिसाब आपको देखना होगा कि जोड़ कैसे लगाना है इसमें। बस इसमें सिंपल सा तरीका है। ये देखिए, इस तरह से मैं समझा देती हूँ कैसे इसमें जोड़ लगानी है। जहाँ पे आपकी पट्टियाँ ज्वाइंट हो रही हैं वो जोड़ आपका बीच में आएगा। ये देखिए, ये ज्वाइंट है, यहाँ बीच में आएगा। ये ज्वाइंट है, ये बीच में आएगा। ऐसे हमें इसको जोड़ना है। ये देखिए, इस तरीके से हमें रखना है और पट्टियों को आपस में जोड़ देना है। तो और भी पीसेस जो हैं वो मैं इसको इस तरह से जोड़ के दिखा दे रही हूँ आपको। ये देखिए, ये जोड़ में पट्टियाँ जो हैं आप देख सकते हो ऊपर से नीचे तक आगे पीछे आएंगी, तो वो आ, उसको छोड़ दीजिएगा आप। इसी तरह से हमें जोड़ लगानी है इसमें, सीधी सीधी पट्टियों को सिलाई लगानी है आपस में। तो ये देखिए, हाफ हाफ इंच करीब इसमें जाएगा। जब पट्टियाँ हाफ हाफ इंच जाएंगी तो इस तरह से ये कपड़ा थोड़ा पतला हो जाएगा और जोड़ हमारा इस तरह से आएगा। अभी ये प्रेस नहीं है, जब प्रेस होगा तो ये इस तरह से दिखेगा। अब ये दूसरी वाली पट्टी हम लगाएंगे तो ये यहाँ से नीचे की तरफ आएगी और इस तरह से मैं निशान लगा दे रही हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये जोड़ है और ऊपर की तरफ हमारा ज्वाइंट होगा पलट के। ये देखिए, इस तरह से इसी में अटैच कर देना है और पलट के हमें सिलाई लगा देनी है सीधी। तो गाइज़ ये देखिए, जितनी पीसेस मैंने कट की थी वो पीसेस मैंने ज्वाइन कर दी। अब आपको पैटर्न इसका समझ में आया होगा। इस तरह से स्टेयर पैटर्न ये आ रहा है, ये आप देख सकते हो साइड में, और जिगजैग पैटर्न भी इसको बोलते हैं। तो ये बहुत इजी है इस तरह से बनाना, कटिंग करके कपड़े की ज्वाइन करके पट्टी को। अब हमने जो टाल लिया था, जो कटिंग की थी, उसको हम नीचे की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर ये सेट करेंगे। इस पैटर्न से आप कुछ भी बना सकते हैं। यहाँ मैं Doormat बना रही हूँ, आप table mat, cushion cover, fridge cover, fridge top cover, कुछ भी आप बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। तो इसको हम सबसे पहले सेट करेंगे। तो एक साइड से हम प्रॉपर मैंने रख दिया है, ये देखिए इधर से मैंने सीधा रखा है और इधर कॉर्नर में हमारा पूरा इवन नहीं आया है क्योंकि ये डिज़ाइन ही ऐसी है। तो पहले जिधर सीधा वाला पार्ट है उधर रख के हम इस डिज़ाइन को कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से हम कट कर लेंगे, जो भी डिज़ाइन इसमें आएगी वो इसमें आ जाएगी। इस तरह से इसको निकाल देना है। और ये देखिए, ये इतना पैटर्न हमारे इसमें आ गया है। अभी ये जो वाला पीस बचा है इसको ऊपर से हम इवन कर लेंगे जहाँ तक हमारा Towel है वहाँ तक। अब ये नीचे वाला जो पैटर्न रह गया है उसको हम इसी में से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये देखिए इसी तरह से हम इसको निकाल लेंगे कट करके साइड से। ये वाली पीस मैं अलग कर देती हूँ इसमें से। इसकी सिलाई अभी मैं खोल दूँगी और जो हमें पैटर्न चाहिए वो ऑरेंज वाला पैटर्न चाहिए हमें इसमें, तो वो वाला पीस मैंने इसमें अलग कर दिया है। ये देखिए इसको हम इसी तरह से ज्वाइन कर लेंगे जिस तरह से हमने पहले ज्वाइन किया था प्रॉपर, और ये हमारा एक पैटर्न क्रिएट हो जाएगा। बाकी हम अलग कर लेंगे कट करके। ये मैंने निकाल दिया है और इसको हम ज्वाइन कर लेंगे। तो ये देखिए ये साइड में मैंने ये ज्वाइन कर लिया है। हल्का हल्का इसको हम नीचे से ट्रिम कर लेंगे ताकि ये प्रॉपर हो जाए। और यहाँ देखिए अब इस पर हमने सिलाइयाँ लगानी है। तो सिलाई ये सीधी हम पट्टी पे सिलाई लगाएंगे, जो ऑलरेडी हमारी सिलाई लगी हुई है उसी के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो दो तीन लाइनें आप सिलाई लगा लें, एक लाइन ऊपर, एक लाइन बीच में और एक लाइन साइड में, ताकि बस हमारा जो तौलिया है वो इसमें चिपक जाए। ये देखिए मैंने इसको सिलाई लगा दी है और जड़ दिया है मैंने तौलिया को। अब हम चारों तरफ से इसमें पट्टियाँ लगाएंगे और इसकी पाइपिंग कर लेंगे। तो यहाँ ब्लैक कलर मैं यूज़ कर रही हूँ। तो चौड़ी पट्टी सीधी कट करनी है और इसको इस तरह से लगा लेना है चारों तरफ से। तो यहाँ पे गाइज़ ये देखिए ये मैंने चारों तरफ से इसमें पट्टियाँ इस तरह से लगा ली हैं और कुछ इस तरह का पैटर्न ये क्रिएट होकर निकल आया है। और देखने में ये काफ़ी मुश्किल लगता है लेकिन बिल्कुल इजी है बनाना इसको जिस तरह से मैंने बताया। और ये वॉशेबल भी है, ये Doormat है, आप Doormat की तरह यूज़ कर सकते हैं, टेबल मैट की तरह यूज़ कर सकते हैं या फिर फ्रीज़ के ऊपर भी लगा सकते हैं आप। और इसका पैटर्न आप देख सकते हैं कि कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। कलर कॉम्बिनेशन अगर आपके पास ब्लैक है या ऑरेंज है, इस तरह का आप चूज़ करते हैं तो ये और भी अच्छा लगेगा। और साथ ही साथ अगर आप चाहो तो इसमें साइड्स में पट्टियों के साइड से आप कोई भी कपड़े का फ्रिल बना के लगा सकते हैं। जैसे ये मेरे पास पट्टी है तो इसको फ्रिल कर लें और फ्रिल फ्रिल करके आप फिर उसके बाद से एक सिलाई के साथ इसमें आप साइड में लगा सकते हैं। इसका लुक और भी इस तरह से आ जाएगा। अच्छा, मैं दिखा दे रही हूँ आपको। ऐसे लगाइएगा तो ये फ्रिल वाला बन के रेडी हो जाएगा, साइड में बस लगाना है। तो गाइस आज की वीडियो बस यही थी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। Thank you, bye.
When there's no hope hiding Chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks.
तो ये है गाइस एवर्टीन Menstrual cup. ये दो साइजेस में अवेलेबल है, लार्ज साइज़ और स्मॉल साइज़। इसकी परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे रही हूँ। आप अपने हैवी फ्लो के हिसाब से इसको बाई कर सकते हैं। ये 10 साल तक रीयूजेबल है, मतलब एक बार ख़रीदने पे आपको 10 साल तक इसको दोबारा नहीं लेना पड़ेगा।